साधत हसन मंटो दी कहानी खाली बोतलां खाली डब्बे ए हैरत मैंनू होन भी है कि खास तौर उत्ते खाली बोतलां ते डब्ब्यांच छड़े मर्दानू इनी दिल चस्पी क्यों होंदी है छड़े मर्दां तो मेरी छड़े उना मर्दां तो हैं जननु आम तोरते व्याज कोई दिल चस्पी नहीं होंदे मुझता इस किसम दे मर्दाम तोरते संकीत या जीब वो गरीब आत तांदे मालिक होंदे पर एक अल्प समझ नहीं के उना खाली बुत्ला दे डब्याना ल क्यूं इनना प्यार हुनुदë पर इन्दे ते जैन्वर अक्सरों न लौकान दे पालतू हुन दे हन्ग यह वएर समझ आ सकद है कि एकल लचोना दा कोई ता महरम होना चाहिदे पर खाली बोदलान दे खाली डब्यों नदी की गम गुसारी कर सक दिये सनक ते अजीबो गरीबात सांदा तरक पालना कोई मुश्किल नहीं कि कुद्रत दी खिलाफ वर्जिय जे विगाड पैदा कर सक दिये पर ओधिया मनुवी ज्यानक बारी कियांच जाना पामे बहुत मुश्किल है मेरी कजीज हन उमरोना दी इस वक्त पंजादे करीब करीब है उनानुको भूत्तर ते कुद्टे पालन दा शौक है येश्च कोई अजीबो गरीब पन नहीं पर उनानुको ये मर्ज है कि बजारों हर रोज दुद्धी मलाई खरीद के लिया होंदे है चुल्ले ते राक्योदा रोगन कर दे है उस रोगन चापने लिए अड्रास सालन त्यार कर दे है उना दा ख्याल है कि इस तरह खालस की त्यार होंदा है पाणी पीन लई अपना कड़ा वाख रख दे है उदे मूँ ते हमेशा मलमल दा टुकड़ा बज़िया रहन दे ताके कोई कीड़ा मुकड़ा अंदर ना चला जाए पर हवा बराबर दाखल हुन दी रही पाखाने जान्दे वक्त सब कपड़े लाके एक छोटा जा तौलिया बन लें दे लकड़िदीया खडावाँ पैन लें दे उन्कों येनदी बलाई दे रोगन कड़े दी मलमल अंग दे तौलिये ते लकडी दियां खिडामा दे मनुवे ग्यानक बुजारत नू हल करन बैठे मेरे एक छड़े दोस्त हन जाहरा तौरते बड़े नॉर्मल इंसान हाई कोट्च रीडर हन उन्हानू हर जगा तो हर वक्त बदभू आंदी रन्दी है सोना दा रुमाल हमेशा उन्हादी नक नल चिपके रन्दे उन्हानू खरगोश पालन दा शौक है इकोर छड़े है उन्हानू जदो मौका मिले ता नमाज पढ़ना शुरू कर दे परेदे बावजुद उन्हादा दिमाग बिल्कुल ठीक है दुनिया निया सियास्तां ते उ कोड़ गुड़ियां पेचवां चमोडे गलकी हर किसम दा होका होना दे कोल मौजूद है उकई मकाना दे मालखान पर होटल चिक कमरा करायते लेके रन्दे हन बटेरे उना दे जान हन इक करनल साब हन रिटायर उत वड़ी कोठी चिकले दास बारां चोटे वड़ी कुत्या दे नाल रहां दे हर ब्रान दी विस्की उना दे कोल रहां दी हर रोज शाम नू चारपग पीन दे है अपने नालके से नंके से लाड़ले कुत्ते नू भी पिलाँ दे है मैं होन तक जिनने छड़े आंदा जिकर कीते है उना सारे नू तवफी का अनुसार खाली बोतल दे दब्यान चे दिल चस्पी है। जंगल पाणी जान दे लई ते टीन दे खाली डब्य वुजू लई दर्जना दे तादाद चे जमा रख दे हन। विस्की दिया खाली बोतला सजिया नजर आउन गिया। पुराने तो पुराने ब्रांड दिया विस्की दिया खाली बोतला भी तो अनू उना दे एस निराले संग्रैच मिल जान गिया। जिस तरह लोकानू टिकेट ते सिक्के जमा करन दा शौक हुन दे। उसे तरह उना नू विस्की दे खाली बोतल जमा करन ते उना दे नुमाईश करन दा शौक सगो खबत है। करनल साव दा कोई अजीज रिष्टेदार नहीं कोई होवे ता हो दा सानू पता नहीं। दुनियाच कलम कले हैं पर वो एक कल बिलकुल मैसूस नहीं कर दे। इस तरह कर दे जिस तरह दे आलू बाप अपनी अउलाद दी कर दे। सारा देन होना दा उना पाल तू हैवाना दे नाल नाल गुजर जन दे। फुरसदे वक्तो अलमारियां विच अपनियां चहेतियां बोतलां सुवार दे रन दे। तो उसी पुछओ के खाली बोतला दा हुई है जे तु खाली डबे के उन नाल लगा दे। कि ये जरूरी है कि एकल दा पसंद मर्दान उन खाली बोतला दे नाल नाल खाली डब्यां वेच भी दिल चस्पी होए तो फिर डब्यते बोतलां सिर्फ खाली क्यों पर यह हूँ यह क्यों नहीं मैं तो नूँ शायद पहला हूँ यह अर्जगार चुके है कि मैंनू खोदे इस गल्दी है ए दे इस किसम दे हो और बहुत सारे सुआल अक्सर मेरी दिमाग पैदा हो चुके है बावजूद कोशिश दे मैंना दा जवाब खासल नहीं कर सकता खाली बोतलां दे खाली डबे खाला दे निशान हां दे खाला दा कोई मंतकी जोड एकलता पसंद मर्दा नाल शैदे ही हो सकता है कि खो दोना दी जिन्दगी टी खला हुंदा है पर फेर इस सुआल पैदा हुंदा है कि की ओ उस खला नू इक होर खला नल पूर सकती है कुटे बिलियां कर गोशां दे बंदरां दे बारे आदमी समझ सकता है कि उखाली खोली जिन्दगी दी कमी का तक पुरी कर सकते क्यो दिल बहला सकते नाजनके कर सकते दिल्चस्प भरकता दे सबब हो सकते हैं प्यार दा जवाब भी दे सकते पर खली बुतलां दे खाली डबें दिल्चस्पी दा की समान पुचांदे ह tah पहुत मुम्केन है तो अनू हेटलेई बाकवेचे नस्वालांदा ज्वाब मिल जाए। दास साल पहला मैं जदो बंबई गया, उठेक मिशूर फिलम कंपनी देख फिलम तक्रीबन वी हफ्तेयां तो चल रही सी। हीरोईन पुराणी सी पर हीरो नवा सी। जो इश्तियारांच छपियां हुयां तो स्वीरांच सज्जरा वखाई दिन्दा सी। अखबारांच ओदी पात्तर पेशकारी दी तारीफ पड़ी त मैं फिलम वेखी चंगी खासी सी। कहानी त्यान खिचन वाली सी। त इस नमे हीरोदा काम भी या। इस लिहाज तरीफ योग सी कि उनने पहली वार कैमरे दा समना कीता सी। परदे उत्ते किसी एक्टर जे एक्टरस नी उमर दाजालो नाम तोरते मुश्किल हुन्द है। क्योंके मेक अप जवान नू बुड़ा बुड़े नू जवान बणा दन्द है। परे नमा ही रुब बिना शक सज्ज्रा सी। कॉले दे विद्यार्थियां दी तरह तरो ताजाते ताकतवर। खुबसूरत नहीं सी करो दे गठे हुए जिसम दा हार अंग अपनी जगाते फबदा सी। उस फिल्म तो बात उस एक्टर दियां में हूर कई फिल्मों बिखिया। हुनों मंजिया गया सी। चेरे दे हापा बादी बच्चे वर गी कुमलता उमरते तजर्बे दी सकताईच तबदील हो जोकी सी। उदा शुमार हुन सिखर दी अदा कारां चोन लगा सी। लाइं विल्मी की दुनिया चाहिं सकेंडल आम हुने है। और दिन सुननल रायत कि फिल्दन ранल तहन्म ताली के फिल्मी दुनीया स्केंडल आमुण हुन्दे हैं। करीब-करीब करीब हर एक्टर.. ते हर एक्टरस से नाल कोई नो कोई रोमन, रोमान, देर, अवेर, वाबस्ता हो जांदा है, पर इस नमे ही रोदी जिन्दगी जिदा मैं जिकर कर रहे हैं, इन अब खेड़ियां तो पाक सी, पर अख़बारां चे इदा चर्चा नहीं सी, किसे ने पूल के भी हैरदा प्रक् के फिल्म ही दुनिया चे रहे के रामसरूप दी, जिन्दगी कमी व्यापता तो पाक है, साच पुछो ता मैं इस बारे कदे गौर ही नहीं किता, इसलिए मैं इस लही के मैंनो एक्टरां थे, एक्टरसां थे, निजी जिन्दगी च कोई दिल्चस्पी नहीं सी, फिल्म वे खेता हो दे बारे चंगी जा बुरी राई कायम केती ते बास, पर जदो रामसरूप नल मेरी मुलाकात होई, ता मैंनो दे बारे बहुत सारी यां दिल्चस्प गल्लां पता लगी है, ए मुलाकात हो दी पहली फिल्म देखन दे तकरिवन आठ साल बाद होई, शुरू शुर देखने के दिर्मियान ने दर्जिदा फ्लैट लाय रखे, उस नल मेरी मुलाकात इस फ्लैट जो होई, जिस ते चार कमरे सी रसोई समेत, तरवाद, चलदा